नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है चैनल में आपका। आज की वीडियो में आपके साथ मैं साझा करने जा रहा हूं top five large cap mutual fund, जो कि पिछले 10 साल के बेस पर मैं आपको दिखाऊंगा कि हाँ इनका लॉन्चिंग डेट क्या थी, अभी एसेट अंडर मैनेजमेंट कितना है, एक्सपेंस रेशियो कितना है, और यदि आपने इसमें पाँच हज़ार रुपये महीने की एसआईपी की होती 10 साल पहले तो अभी तक पर्टिकुलर स्कीम ने कितना इन्वेस्टमेंट पर कितना रिटर्न बनाकर दे दिया है। और इसी के साथ कैटेगरी के एवरेज रिटर्न क्या है, कैटेगरी में यदि आपने सेम एसआईपी की होती तब आपका अमाउंट कितना बन गया होता और कितना परसेंट आपको रिटर्न मिल गया होता। और जिस इंडेक्स से यानी कि टॉप 100 कंपनीज में जो इन्वेस्टमेंट करते हो आप, निफ्टी 100 टीआरआई का जो इंडेक्स है उसने कितना रिटर्न दिया है, यदि उसमें आप निवेश करते तब आपका पैसा कितना बनता। तो देख लेते हैं, चलते हैं नंबर वन स्कीम पर। तो यहाँ पर पहले तो फॉर्मेट आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पर Calculation जो है वो पांच हजार रुपए की मंथली एसआईपी पर बेस्ड है, जो कि दस साल तक कंटिन्यू रही है एसआईपी। और यहाँ पर large cap mutual fund schemes की हम लोग बात कर रहे हैं। नंबर वन पर जो स्कीम आती है वो आती है Nippon India large cap fund जो आता है। इसकी जो लॉन्च है वो एक जनवरी 2013 को हुआ था और अभी इसका एसेट अंडर मैनेजमेंट है तेरह हज़ार चार सौ बत्तीस करोड़ का लगभग, ठीक है। इसके बाद एक्सपेंस रेशियो इसका है one point zero one percent. यहाँ पर मैं डायरेक्ट स्कीम्स की बात कर रहा हूँ और इस स्कीम में यदि पाँच हज़ार रुपये की एसआईपी दस साल के लिए कंटिन्यू रही है, छह लाख रुपया आपकी पॉकेट से जाता है, जो कि सभी में पांच हजार रुपए की SIP for next ten years छह लाख रुपया आपकी पॉकेट से एज एन इन्वेस्टमेंट बनी जाएगा। तो इसने जो रिटर्न बनाकर दिए हैं, नंबर वन स्कीम रही है एज पर टेन ईयर्स के रिटर्न जो है अभी तक, ठीक है। तो यहाँ पर पंद्रह दशमलव सत्ताईस प्रतिशत का रिटर्न आपको मिलता है और आपका छह लाख रुपया यानी कि पांच हजार रुपए की एसआईपी से आपको मिलता चौदह लाख दस हजार रुपया। नंबर सेकंड की जो दूसरी स्कीम है वो है केनरा रोबेको ब्लू चिप फंड। तो इस स्कीम का जो लॉन्च हुआ था वो पांच जनवरी 2013 को हुआ था। इसका अभी एसेट अंडर मैनेजमेंट जो है वो नौ हज़ार दो सौ सतहत्तर करोड़ का है और पॉइंट फोर एट परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है, काफी कम एक्सपेंस रेशियो है। इसमें भी पांच हजार रुपए के एसआईपी से छह लाख रुपए आपके इन्वेस्टमेंट बनी जाता और चौदह दशमलव नौ प्रतिशत के सीएजीआर से गिरो हुई है ये स्कीम। तो यहां पर आपका पैसा बन गया होता तेरह लाख अस्सी हजार रुपया, ठीक है। इसके बाद तीसरे नंबर की स्कीम देखते हैं जो कि है मेरे एसेट लार्ज कैप फंड। अब ये स्कीम का जो लॉन्च हुआ था दस जनवरी दो हज़ार तेरह को हुआ था। इसका एयूएम की बात करें तो तैंतीस हज़ार नौ सौ पच्चीस करोड़ का है, एक बड़े साइज का जो है एयूएम बन चुका है फंड का और पॉइंट फोर सिक्स परसेंट का जो है इसका एक्सपेंस रेशियो है। और यहाँ पर भी छह लाख रुपए आपके at the rate of fourteen point seven nine percent के रेट पर यानी कि चौदह दशमलव उनासी परसेंट से ग्रो हुई है जो स्कीम अभी पिछले दस सालों में आपकी एसआईपी ग्रो हुई है। यहाँ पर आपका पैसा बन गया होता तेरह लाख पिछहत्तर हजार रुपए। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट स्कीम जो है वो है एसबीआई, जो कि फेमस ब्लू चिप स्कीम है। लार्ज कैप एसबीआई का जो है ये म्यूचुअल फंड है। एक जनवरी दो हज़ार तेरह को लॉन्च हुई थी स्कीम। पैंतीस हज़ार सात सौ सत्तर ये भी एक लार्ज साइज का जो है म्यूचुअल फंड बन चुका है एसेट अंडर मैनेजमेंट, और इसका पॉइंट नाइन परसेंट का जो है एक्सपेंस रेशियो है। आपके छह लाख रुपए पांच हजार रुपए के एसआईपी के हिसाब से at the rate of fourteen point two nine percent ये बन गए होते आपके तेरह लाख तीस हजार रुपए। अगली स्कीम और अंतिम स्कीम जो लिस्ट की है पांचवें नंबर की वो है ICICI Pru blue chip scheme. अब ये भी लार्ज कैप फंड है, तो यहाँ पर ये एक जनवरी दो हज़ार तेरह को ही फंड लॉन्च हुआ था और इसका जो अभी एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो पैंतीस हज़ार आठ सौ छिहत्तर करोड़ का है और एक्सपेंस रेशियो इस स्कीम का 1.12 परसेंट है, सबसे ज़्यादा कैटेगरी में है, एक परसेंट से ऊपर जा चुका है। तो आईसीआईसीआई प्रू ने जो रिटर्न निकाल कर दिए वो दिए चौदह दशमलव अट्ठारह प्रतिशत। तो आपके जो Investment है एसआईपी बन गई होती छः लाख रुपए से अमाउंट जो भी आपका लगा है अभी तक दस सालों में, वो बन गया होता तेरह लाख बीस हज़ार रुपये। तो ये तो होगी पांचों स्कीम, ठीक है। अब इसके बाद देखते हैं कैटेगरी। तो कैटेगरी का यदि एवरेज निकालें तो यहाँ पर आपका जो पिछले दस सालों में रिटर्न मिला है वो बना है बारह दशमलव सत्तानवे प्रतिशत से आपको सीएजीआर से रिटर्न मिला है। तो बारह दशमलव सत्तानवे प्रतिशत के सीएजीआर से आपके पाँच हज़ार रुपये के एसआईपी दस साल में बारह लाख तीस हज़ार रुपये बन गए होते हैं। यहाँ पर बारह लाख तीस हज़ार रुपये, यानी कि सारे टॉप फाइव जो स्कीम से उन्होंने रिटर्न दिए उनसे कम है। लगभग लास्ट वाली स्कीम से भी नब्बे हज़ार रुपये यहाँ पर कम जो है पैसा बना है। अब चलते हैं निफ्टी हंड्रेड टीआरआई, जिस इंडेक्स से ये टॉप हंड्रेड से आते हैं, उसने कैसा परफॉर्मेंस दी है। तो इसकी यदि परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर बारह दशमलव अठासी प्रतिशत का इसने सीएजीआर से रिटर्न दिया पिछले दस सालों में, ठीक है। और आपका पैसा बन गया होता है यहाँ पर बारह लाख बीस हज़ार रुपये, यानी कि लास्ट जो स्कीम थी आईसीआईसीआई प्रू, जो कि कैटेगरी की फिफ्थ नंबर की स्कीम थी, उसने बनाए थे तेरह लाख बीस हज़ार रुपये और आपका जो निफ्टी हंड्रेड टीआरआई है इसने बनाए बारह लाख बीस हज़ार रुपये, एक लाख रुपए का डिफरेंस यहाँ पर आ रहा है। और जो फर्स्ट स्कीम थी उसने बनाए थे चौदह लाख दस हज़ार रुपये, तो वहाँ से तो लगभग दो लाख रुपए का डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है। तो ये एक जानकारी के लिए आपके ये वीडियो मैंने साझा किया कि लार्ज कैप स्कीम में यदि आप निवेश करते हो तो इस प्रकार से आपको रिटर्न मिले हैं पिछले दस पंद्रह सालों में। आप इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हो। जो लार्ज कैप म्यूचुअल फंड होते हैं उनका रिटर्न जो रेशियो रहता है वो तेरह परसेंट से लेकर और पंद्रह सोलह परसेंट के बीच में कहीं लैंड करता है, जो कि ऑन एन एवरेज यदि आप मानते हो तो चौदह साढ़े चौदह पंद्रह चौदह पंद्रह परसेंट मान सकते हो, इतने आपको रिटर्न मिल जाएंगे। कई बार ये इस पंद्रह से कम, कई बार पंद्रह से थोड़ा बहुत ऊपर भी जा सकता है, लेकिन वो रेयरली है। तो आप मानकर चलिए कि चौदह परसेंट के एवरेज रिटर्न आपको लार्ज कैप म्यूचुअल फंड बनाकर दे देंगे। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी है, ये एग्जाम्पल भी अच्छा लगा है, आपको कैलकुलेशन सही लगी है, तो बाकी लोगों के साथ भी साझा कीजिए, जिससे कि बाकी लोगों की भी अवेयरनेस बढ़े। और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है यदि चौदह पंद्रह परसेंट के आपको रिटर्न मिल रहे हैं यहाँ पर, ये स्मॉल कैप फंड के कंपेरिजन में काफ़ी ज़्यादा सिक्योर एंड सेफ हैं, जिस पर कि आप भरोसा ज़्यादा कर सकते हो। बुरे समय में ये कंपनी आपका बहुत अच्छे से साथ देंगी, क्योंकि ये इतने जो है ज़्यादा नहीं गिरेंगे, ज़्यादा नहीं टूटेंगे ये स्टॉक्स। इसी कारण से जो म्यूचुअल फंड है लार्ज कैप वो भी इतना नहीं गिरेगा as compare to small cap fund. तो यहाँ पर यदि आप एग्रेसिव इन्वेस्टर नहीं हो, आपका नज़रिया ज़्यादा लॉन्ग टर्म नहीं है और आपका रिस्क प्रोफाइलिंग भी इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो आपको मैं रिकमेंड करूंगा, यानी कि बोलूंगा आपसे कि शायद आपको लार्ज कैप म्यूचुअल फंड में भी निवेश करना चाहिए। जानकारी अच्छी लगी तो बाकी लोगों के साथ भी साझा कीजिए। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।